नमस्ते प्यारे विद्यार्थियों, आज हम do binduon ke madhya ki duri gyat karna सीखेंगे। जब कभी भी आपको कोई दो पॉइंट दिए जाए और उन दोनों पॉइंट्स के मध्य की दूरी पूछी जाए, वो भी बिना माप के, बिना स्केल की माप के, जैसे एक पॉइंट यहाँ है ए और एक पॉइंट यहाँ है, इन दोनों के बीच की दूरी निकालनी हो और वो भी इस ए और बी जो पॉइंट आपको दे रखे हैं इनके कोऑर्डिनेट या इनके निर्देशांक आपके पास हो। तो जब आपके पास इस प्रकार के क्वेश्चन हो और कोई भी do binduon ke madhya की जब आपसे दूरी पूछी जाए ना, तो जैसे ए और बी के बीच की दूरी पूछनी हो तो आप दूरी कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पर ध्यान देना, उसके लिए एक फार्मूला बनेगा ए बी। ए से बी तक की दूरी को हम लिखेंगे ए बी के द्वारा और इसका फार्मूला होगा रूट में x two minus x one का होल स्क्वायर और plus y two minus y one का होल स्क्वायर। अब देखो जो निर्देशांक होते हैं ना, ये अक्ष तीन है, ये अक्ष निर्देशांक है, यानी ये तीन है ना वो अक्ष अक्ष पर स्थित है और पांच है ना वो वाई एक्सिस पर स्थित बिंदु है, छह अक्ष एक्सिस पर और नौ है ना वाई एक्सिस पर। फिर ये वन टू का क्या चक्कर है? वन टू का चक्कर ये कि जो बिंदु पहले आया है उसको तो बोला जाएगा वन के साथ और जो बिंदु बाद में आया उसको बोला जाएगा टू के साथ। तो ये तीन तो बनेगा एक्स वन और पांच को हम लिख देंगे यहाँ पर कितना वाई वन, छह को हम लिख देंगे एक्स टू और नौ को हम लिख देंगे यहाँ पर कितना वाई टू। अब इस फार्मूले में जितने भी मान है उनको रख लेना और सोल्व करेंगे ना तो इन दोनों के बीच की दूरी का हमें पता चल जाएगा। अब देखिए एक्स टू, एक्स टू कौन है यहाँ पर छह, तो इस एक्स टू वाली जगह हम छह लिखेंगे और बीच में जो चिन्ह किसका था माइनस का, तो यहाँ पर हम माइनस का चिन्ह भी डाल देंगे। फिर एक्स वन की बारी आई और एक्स वन कितना है यहाँ पर तीन, तो एक्स वन की जगह हम इसमें रखने वाले हैं कितने तीन, और इसके क्या लगा हुआ स्क्वायर, तो स्क्वायर लगा देंगे। फिर प्लस की जगह प्लस का चिन्ह आ जाएगा। वाई टू, अब इसमें देखो वाई टू की जगह कौन है नौ, तो वाई टू की जगह आएगा नौ, चिन्ह बीच में माइनस का तो माइनस आ जाएगा। और वाई वन कौन है यहाँ पर पांच, तो हम यहाँ पर लिख देंगे पांच और इसका यहाँ पर हो जाएगा होल स्क्वायर। अब देखो यह है छह और यह है तीन, छह में से तीन को आप कम कर देंगे ना तो कितने बचेंगे तीन, क्योंकि छह माइनस तीन तीन, तीन का स्क्वायर, स्क्वायर का मतलब तीन को तीन से गुणा करना, प्लस नौ माइनस पांच चार, और यहाँ पर क्या चार का स्क्वायर मतलब चार गुणा चार। अब कितना हो गया, तीन को तीन से गुणा करेंगे तो नौ बन जाएगा और चार को चार से गुणा करेंगे तो सोलह बन जाएगा। सोलह और नौ को आप यहाँ पर ऐड कर देंगे तो सोलह और नौ कितने हो जाएंगे पच्चीस, और पच्चीस का जो अंडर रूट होता है, जो स्क्वायर रूट होता है वो कितना होगा पांच। तो यहाँ इन दोनों बिंदुओं के मध्य की जो दूरी है ना वो पांच इकाई के बराबर हो जाएगी। एक क्वेश्चन और देख लो आप सेकंड वाला, अच्छे से समझ में आ जाएगा आपको। तो यहाँ भी ए और बी दो पॉइंट है, इन्हीं दोनों के बीच की दूरी आपको फिर निकालनी है। तो ए बी बराबर वही फार्मूला होगा इसका, रूट X two minus x one का whole square, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। अब ए पहला बिंदु था तो पहला बिंदु होने की वजह से इसको हम x one comma y one दे देंगे और भी दूसरा बिंदु होने की वजह से इसको हम एक्स टू और वाई टू यहाँ पर दे देंगे। अब फार्मूले में रखेंगे और इनके बीच की दूरी भी ज्ञात हो जाएगी। एक्स टू कौन है प्रश्न में देखिए, तो जब आप एक्स टू को देखने के लिए जाएंगे ना तो आपको यहाँ पर मिलने वाला है दो माइनस एक्स वन की जगह कौन मिला, माइनस का तीन, यहाँ पर माइनस का चिन्ह पहले से था, एक माइनस वहां से आ गया तो माइनस माइनस प्लस, तो ये हो जाएगा प्लस का तीन और इसका आ जाएगा यहाँ पर होल स्क्वायर, फिर आएगा चिन्ह किसका, प्लस का वाई टू, और वाई टू किसका कौन है, माइनस का छह, और यहाँ पर आ गया माइनस वाई वन कौन है, दो, तो यहाँ पर आप लिख देंगे दो और इसका हो जाएगा होल स्क्वायर। अब देखो तीन में दो को जोड़ेंगे तो हो जाएंगे पांच, और पांच का स्क्वायर मतलब पांच गुणा पांच, फिर प्लस छह भी माइनस का दो भी माइनस का, भाई दोनों के चिन्ह समान है, समान चिन्ह जुड़ जाएंगे उसी चिन्ह के साथ, तो यहाँ पर छह और दो हो जाएंगे आठ, पर किसके आठ है, माइनस के आठ, स्क्वायर का मतलब माइनस आठ को आप माइनस आठ से ही गुणा कर देंगे, तो पांच का गुणा पांच है, पांच का स्क्वायर पच्चीस होता है, तो पांच गुणा पांच पच्चीस, और आठ का स्क्वायर माइनस गुणा माइनस प्लस, और आठ का स्क्वायर आठ गुणा आठ चौसठ, चौसठ और पच्चीस को हम यहाँ पर ऐड करेंगे, चार और पांच हो जाएंगे नौ और छह और दो हो जाएंगे आठ। अब जो नवासी है ना वो किसी भी संख्या का अंडर रूट का एक मान नहीं होता है, तो ये रूट के अंदर ही रह जाएगा। तो अब की बार ए से बी तक की जो दूरी है ना वो कितनी हो जाएगी, अंडर रूट नवासी के बराबर हो जाएगी। और अंडर रूट नवासी यहाँ पर एक परिमेय संख्या नहीं अपरिमेय संख्या है। कौन सी है, अपरिमेय, इरेशनल नंबर, जिसे हम पी बटा क्यू के रूप में नहीं लिख सकते, जबकि इसको हम पी बटा क्यू के रूप में यहाँ पर लिख सकते हैं। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, कोई भी दो बिंदु दे और उन दोनों बिंदुओं के आपको निर्देशांक का पता हो तो आप उन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी आराम से प्राप्त कर सकते हो इस फार्मूले की सहायता से। यदि अब आप कोई भी दो बिंदु आपको दिए जाएं और उनके बीच की दूरी ज्ञात कर सकते हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।